अने जगत एतो भगवाननों आधी भौतिक स्वरूप छे जैने ख्षर ब्रह्म केवाई छे तो जगत मिथ्या नथी जगत सत्य छे तो मिथ्या क्या है तो के संसार मिथ्या हाई अने हवे संसार इटले सू एहमता ममता अज यहां बेश शब्द आवी जाए मैं और मेरा हूं अने मारू अने त्यांती जे स्टार्ट था इचे इनू नाम संसार हूं मैं अने मारू हम सब जानते हैं न कुछ लेके आए न कुछ लेके जा सकेंगे जे मल्यू एइथी मल्यू अने जे मल्यू छेई एक दिवस पाच्छु जवानू छे परन्तु जे मल्यू एनू मोह जे मली ने वयू गयू एनू शोक अने जे नथी मल्यू एनू भय एनी चिंता मनुष्यना दुखना कारण आत्रण छे श्मत भगवत गिता भगवान हमें समझा रहे हैं कि ये मोह ये शोक और भय मोह जे मल्यू एनू मोह मल्यू छे एक दिवस जसे पाची ये जे गयू एनू शोक थतो होई छे पेला आम हतू आउँ हतू तेउँ हतू आम केम थयू शोक अनि जे मल्यू नथी एनी चिंताओ एनो भगव मल्यू शे के नहीं या काम थशे के नी भगव किटलो भगव छे मनुष्यनी अंदर ता त्रण दुखना कारण छे एनू जे नाम एहमता ममता एना थी आशोक मोह भगव जन्म ले छे अनि एज दुखनू कारण छे अतह संसार दुखस्य संसार ही दुख का कारण है तो ए संसार एटले एहमता ममता नी विस्मृती विस्मरन धाई जवू अन ए विस्मरन साथ है भगवद आ सकती ठाकुर्जी मां अत्यंत प्रेम लगाव थो एनू नाम छे निरोध प्रपंच विस्मृती पुरेव का भगवद आ सकती एती निरोध है तो आ निरोध निव्याख्याशी महाप्रभुजी करी तो समझायों निरोध एटलेशों कि समझायी चैने हाँ के ना बोलो हाँ समझा तू ओए तो हाँ एम नहीं पाचा अब दूसरी बात निरोध पन बेप्रकार ना भ्यान आप जो आब दी श्री सबोध नी जी श्री महाप्रभुजी आमा गुढार्त बता भी रहा चैने बेप्रकार ना निरोध एक साध्य रूप निरोध अने बिजू साधन रूप निरोध साध्य रूप निरोध भगवान पोताना स्वरूप बल्थी पोताना स्वरूप थी भक्तों ने करावे चैने ध्यान आप जो आविशे उपर पोताना स्वरूप बल्थी भक्तों ने निरोध सिद्ध करावे चैने ये क्यारे संभव छे के ज्यारे भगवान साग्षात रूपे प्रत्वी उपर बीरास्ता हुए एटले के अवतारकाल अवे भागवत मां अपड़े आ दश्मसकन्नी लीलाओने आवे छे मां जोई ये छे कि अभी ब्रिजभक्तों गोपी जनों पुत पुताना घरना कारे मां लागे ली छे अभकवान, दान, मान, रास, माकर ने चोरी आदि अनेक लीलाओ करी ने पुताना स्फरूप बल्ती जिया अलग पुताना कारे मां लागे लो छे भगवान सामें चाली ने पुताना स्फरूप थी इना मनु आकर्शन करे छे, निरोध जिद करावे छे अब ये तो अवतार काल मा संभव चे हमना जो ये बले ये ब्रह्म तो हर जगे है सरव खलो इदम ब्रह्म हां लेकिन उसाख्षात रूप से तो हम उनके दर्शन नहीं कर पा रहे न अब ये अज ये समय छे एने अनवतार काल कहवाए अनवतार दशार अवतार दशार अनवतार दशार अब ये काल छे अनवतार एटले के जहां साक्षात रूपे नों विरास्ता होई आपणे बधा जे काल मां जीवी रया छे जे समय मां एने अनवतार दशार के वाए तो पच ये आपणने निरोध कई रीते सिद्ध थशे कारण के आपणी पण भक्तिनी यात्रा तो ए जे छे के मूल तह जीवने निरोध सिद्ध थवो जोई ये जारसुदिये जीवने निरोध सिद्ध न था एक कृतार्थ थत्व न थी तो एना माटे श्री महा प्रभु जीए अना उतार दशाना जे जीवो छे एना माटे साधन रूप निरोध आपणने बतावे साधन रूप निरोध अन ए निरोध कई रीत सिद्ध थाए एना माटे श्री आचारे महा प्रभु जी सुबोध नीमा आज्या करे छे के निरोध अस्य अनुशयनम प्रपंचे क्रीडनम हरे अर्थात भागवान जारे आपणा प्रपंच मां खेलवा माटे पधारे अस्य भागवत पश्चात शयनम स्थिती आपणा घरमा श्रिवल्लब क्रिपा करीने जे ठाकूर्जी नी सिवा पधरावी आपे छे अनुशयन ए आपणा घरमा बिराजेला प्रभु आपणा प्रपंच साते श्रिवल्लब एने जोड़ी आपे छे आपणा प्रपंच साते प्रभु खेलवा माटे पधारे छे इटले श्य महाप्रभु जी ब्रह्म संबंध पछी सु मुख्य करतव्य छे ज्यान आपो दमला जी ने ब्रह्म संबंध आप यू अब दमला जी ने कही कि जैराज अब मिरो करतव्य का है अब मिरो का करतव्य तो श्याचार जी ने का कही अब आसमर्पीत वस्तू नाम तस्माद वर्जनमा चरेड़ कि अब ये करतव्य तुम्हारों बने हैं अब समर्पीत वस्तू अनको त्याग करो सर्व वस्तू समर्पणम आज सुकामशी महाप्रवजी सर्व वस्तू समर्पणम कहे छे कारण के मूलत है बद्धी वस्तू भगवान निच छे पुर्व मां आ विश्युप घणी वकत वात करी शिमहाप्रवुजी पर निबंध मां आज्या करी नमो भगवते तस्मई कृष्णा याद भुद कर्मने रूप नाम विभेदेन जगत क्रीडती यो यतह आ जगत नी जिब द्धी वस्तू छे ए भगवाने पोतानी लीला करवा माटे ए वस्तू ने प्रगट करी छे बहुत ध्यान आप जवा वस्तू ने तो समझा छे भगवाने पोतानी लीला करवा माटे आ वस्तू ने प्रगट करी बद्दी वस्तु भगवान नीचे अने जीव आ मारू छे आ मारू छे आ मारू छे आ मारू छे आ अने ए वस्तु ने भोगवा लागी जाई छे पांच प्रकारना विशय भोग, शब्द, स्पर्ष, रूप, रसने गंध, आँखने जो गमे, जीबने स्वाद गमे, कानने सामबडवू गमे, स्पर्ष गमे हाथने, आपधा विशय छे, अने ए विशयों ने मनुष्य भोगवा लागी जाए छे, अब समझवानी वात है कि ए विशयों ने भोगव्या वगर आपने जीवी पर न शक्ये, भोजन वगर रही शकाए, जोया वगर रही शक्ये, सामबड़ा वगर रही शक्ये, तो उनके बिना हम रह भी नहीं सकते हैं, आपड़े एमने छोड़ी पर न शक्ये, तो श्याचारी जेशु कयो, छोड़ो मत, जोड़ो, भगवान मा ए बदी वस्तुओं ने जोड़ी दो, करणके ए बदी वस्तुओं एमनी जिछे, एमने पोता ना माटे प्रगट करी छे अने जारे जीव बीजानी वस्तुओं जे भगवान नी वस्तुओं छे, एने एमने समरपन करया वगर पोते जो डाइरेक्ली एनो भोग करे छे, तो ए जीवने पची दोश लागया छे आवस्तु समझों माटे बहुँ शास्त्रवाच्वानी जरूड नथी, तो मैं विचारो कोई, समझों आप एक सिंपल एक द्रश्टानती समझे आपणू घर, आपणू पार्किंग, आपणू पार्किंग होए कार नो पार्किंग अने एमा पची बीजो कोई आवी ने पा इनू छे नहीं अन्य त्या एने पोतानू मानी इन भोग करी हो तो दोश लागे हो के नहीं? लागे हो के नहीं हाँ के ना? हाँ ऐवी दे आख्व वा जगत भगवान ने जारे पोता न घंते प्रगट करी होए एनी वस्तु जारे पोता क्रोड़ करी होए ने एनी परमिशन वगर एने निवएदन करया वगर समरपण करया वगर तमें डायरेक्ली बहुग भूग वगाला गो मुदा अधो दोश्न के यह ह आगे हाँ के ना हाँ कि इतले शी आचार जीशु कई और समर्पीत वस्तु नाम तस्माद वर्जिनमा चरे अब इस वस्तु ओथी तो जीवनपन चाले चले छोड़ी पन नशकाए यह चोड़ो नहीं कृष्ण मा जोड़ी दो सर्व वस्तु समर्पणम सवार्थी सांज सुधी नी जेपन मधी प्रक्रिया हो चे कृष्ण मा जोड़ो आपड़े त्याँ पुष्टि मार्ग एक वैराग्यनों मार्ग न थी एक प्रहु अनुराग न उमार्ग छे के तमारी आसकती अहमता ममता केवल एक शरीर मा न राखो परिवार मा पन राखो केवल परिवार मा पन राखो धर्म मा पन राखो केवल धर्म में नहीं आत्मा में भी रखो धीरे धीरे आपड़ी एहमता ममता न आम फेलावानी छे घटाडवानी घटावानी बद्धी जग्यायते आसकती हटावी लेवानी एक बीजी ये प्रत्रिया अलग छे प्रशी महाप्रभूजी आपड़ने कहे जएगे एहमता म वाहिए अम्ताने वधारो और नहीं भगवान शुदी पोँचाड़ों यह हमना आपनी जे आसकती हो मैं और मेरा घर परिवार इमाच छे कि किवले परिवार मा नहीं घर मा नहीं यह आगण वधारो और आगे ले जाओ और आगे ले जाओ यह थाकुर्जी सुदी आँ मारो प्रिवार, आमारी पतनी ओमारो पती देम डेहा संबन्दी पशु मा पन रोए छै। तो श्री महाप्रवुजियेक भाई तु प्रेम रख पन, आवो प्रेम नी रख, तो क्यों प्रेम राख राख. है, परिवारमा प्रेम राखे आव क्या थी चाल एप प्रेम राखो पने प्रेम नों रंग केवो हो जई ने भागवद पृतियर्थम। जह मुँँ क्रिश्ण मुदास चू तो मारों परिवार पण क्रिश्ण मुदास छे, वैश्न हो छे शेवा सतसंग मां सहयो ग्रूप छे अने जो परिवार मां असने होई तो ए प्रेम सारों केवाई परन्तु खाली लौकिक विशय वासना माटेज एक संबंधों मां आ सकती होई तो एवा संबंधों एवो प्रेम तो पशु मां पण होई छे घोडा, गदेडा, बंदर आज जिटला पण पशु होजे तो मिजू एनी अंदर पण देह भाव होई छे देह भाव करता वदारे हुँ तो को ए वांदरा के एक गदेडो के एक घोडो एने खाली एटली नथी खबर, एटली समझ नथी के हुँ एक शरीर छुँ यहने शरीर करता पन एमा आ सकती वदारे प्रेम रहे लो च एहमता मंता तमेखु आपत ने जू एटले घोडा घोडा नी साथे रहे वांदरा वांदरा नी साथे फरे गदेडा गदेडा नी साथे रहे इटले इपशु जिने आपने बे अकल कहिए जिये इपशु ने पण इटली कबर जे के हुँ एक शरीर नथी पण हुँ एक जाती नो मेंबर जो एक कॉम्यूनिटी का सदस्य हुँ समझाई जे बात इटले शरीर थी बार गई ने नि समझ ने तो पची गोडा गदेडा साते केम न फरे गदेडा बंदरा वांधरा साते केम न फरे परन्तु एपशु ओने पण एकली समझ चे कि हमें एक शरीर नथी हमें एक जाती ना सदस्य अच्य है आ हाथी गोड़ा नी वाद जवा दियो तुमें ओली नानकडी कीडी छीटी इनानकडी कीडी ने क्याक मिश्री नी डली मड़ी जाए न तो इतमें जो जो माथामा उपाडी नाम धंडे रोपीट से मिल गया मिल गया मिल गया अने 25-500 कीडियों इमाश मिश्री नी डली उपर एक साथ है इनों स्वाद लेता हश है जो यूज है घरमा एक साथ है नी उपर इटली आटली कीडी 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 हो है साइस आटली कीडी ने पण एक समझ जचे के हूँ एक शरीड न थी हूँ एक कॉम्मिनिटी एक जाती नी एक मेंबर छू हवे जो कोई व्यक्ति मनुष्य हूँ एक शरीर हूँ माता हूँ पिता हूँ भाई हूँ बहन जो एटला माज एनी आ सकती होए तो तो पची ये पशू धी पन बत्तर छे उससे तो अच्छा पशू है हां कि एटली समझ तो पशू माँ पण छे एटले शी महा प्रभुजी कहे हो कि आवो आ सकती परिवार मा नी राखो प्रेम राखो पन के वो भागवदे पृत्ति अर्थम अब वो केसे तो देखो वारता जी में आप चले जाओ कई प्रसंगपन को मिलेंगे कुमंदास जी को पूछी कितने बेटा हैं तो कह कही कितने बेटा हैं कह कही कुमंदास जी ने कितने बेटा हैं डोड डोड न हता कितला साथ फिरोही है कि पूछिजीbooks हमने तो सुनी साते तुन्हें का काऄ गाते हैं भाद बढ़िर मुख से एक छे सेवाय करें जे सत्संग करें एक छे केवल गाईनी सेवा करें जे बाकी बदा बहिर मुख छोकराओ के वान लायक क्या छे प्रसंग में आजाओ तो मैं एक माझे ढाकर जेने बूपरिम भावती सेवा करती यह वह वातसल्य भाव एना बेदिक रहाओ एक दिवस दिवाद दिकराओ मरी गया रडवाला की कोई यह पूछिऊ क्यों रो रही है तो कहें मेरे ठाकुर जी के दो खिलोना चले गया है कि ओलाने बाल भावतो प्रभूमा उने ओला बन्ने छोक्राओ ठाकुर जी एनी साते रमता खेलता अनुभाव जताओता परन्तु हवे ओला बन्ने वया ग्याने आजे यी एकला छे ठाकुर जी उदास छे आननन मन नथी रडे छे कें पुत्र मरी गया एकला माटे परन्तु प्रेम नो रंग जे छे मोह जे छे भागवद प्रित्यर्थम कायानके भागवद सिवा मां उपियोगी हाता तो बस आ परिवार मा रहे लोस ने है आ प्रपंच ए प्रपंच ने ठाकुर जी साथे जोड़वा माटेज कृष्ण सेवा सदाकार्या श्याचारी जी आग्या करी कि जे क्रिष्ण सेवा करे ठाकुर जीनी सेवा करे ए पुष्टी पुष्टी जीव जो पुष्टी प्रवाही जीव पन होए पुष्टी मर्यादा जीव छे पचि पुष्टी पुष्टी अनेक शुद्ध पुष्टी चार प्रकार ना जीवो छे पुष्टी प्रवाही जीव पुष्टी प्रवाही जीव पुष्टी मर्यादा जीव इना थी एक उपर पुष्टी पुष्टी जीव पाट स्तूत्र ससंग पन करशे अने साथे ठाकुर्जी नी सिवा पन करशे प्रिम भाव भाव ना साथे ठाकुर्जी ने लाड़ लड़ाऊ शे पुष्टी पुष्टी जीव अनेनाथी एक उपड़ शुद्ध पुष्टी जीव के जेनी निष्ठा ठाकुर्जी करता पड़ विशेश पृति शिवल्लब मां होए शे आचारजीनी सेवा मां होए शे महाप्रभुजीनी सेवा मां तत पर होए शुद्ध पुष्टी जीव आज शे आचारजीना ग्रंथों नूँ वांचन करें तो आपने आपड़ु सुरूप समझाए कि आपने कई कैटेगरी मा आविये छे आज शे आचारजी सुबोद्री मा आग्या करें छे के निरोधस्य अनुशयनम प्रपंचे कृड़नम हरे कि आज ये कृष्ण सेवानों जे प्रकार छे शुकाम कि ये तमारा प्रपंच मा ठाकुर्जी ने पदराओ और ए प्रपंच ने प्रभु साथे जोड़ी दो सर्ववस्तू समरपणम अनुश्य आचार जी कहे जगे इज पच्छी तमारों ठाकुर्जी तमें ज्यापन हशो जेपन देश मां हशो तमने तमारा घरमा ए निरोध सिद्ध कराऊ शे आपने केटलू इनी साथे जोड़ाई ये छी है इज ठाकुर्जी तमने निरोध सिद्ध कराऊ शे गम में त्यां हुई है शे आचायर जी आग्या करें छे कि जारे आविस्थिती जीवनी आवी जाए सर्व वस्तू समर्पन जीव करवा लागी जाए ये आसत्ती ठाकुर्जी मां जोड़ाई जाए त्यारे निरोध नी एक त्रीजी दश्या बतावी है शे महा प्रभुजी कहेज़े के स्वासरूप विस्वर्ती पूर्विका भकता शक्तिर भगवत अह निरोध है के जारे भकतने भगवान मा निरोध धही जाए एने एना अवगर चाले नहीं सवु थी कोई पन कारे करता पिला विचार आवे के नियूं मारा ढाकुर्जी नी सेवानू शू थशे जारे जीवनी आविस्तिती बनी जाए छे त्यारे